हेलो गाइस, मैं हूं pappu और भाई साहब आज की इस वीडियो में बहुत ही आसानी से क्लियर करने वाले हैं हम ऋणात्मक संख्या और धनात्मक संख्या। तो यहां पर आप गौर कीजिए, आप सबको बहुत ही आसानी से दिख रहा होगा ऋणात्मक संख्या, जिसे इंग्लिश में कहते हैं नेगेटिव नंबर्स। ओके, यहां तक क्लियर रहा होगा। मैंने लिख रखा है परिभाषा में कि जिस भी संख्या के आगे ऋण, ऋण कहने का मतलब घटा, ठीक है, घटा का चिन्ह लगा होता हो तो भाई साहब उसे ही कहते हैं ऋणात्मक संख्या। मतलब यहां पर गौर कीजिए, यहां पर आप सब देख पा रहे हैं एक के आगे कुछ भी लगा हुआ है कि नहीं। एक के आगे देखिए घटाव का चिन्ह लगा हुआ है, तो ये हमारा एक क्या है, ये ऋणात्मक संख्या है, ठीक है। और दो के आगे भी आप देख सकते हैं घटा का चिन्ह लगा हुआ है, इसका मतलब ये हमारा क्या है, ऋणात्मक संख्या है। और यहाँ पर आगे देख सकते हैं तीन के आगे, चार के आगे, पाँच के आगे, छः के आगे, ये सब के आगे लिखा हुआ है कि नहीं कुछ कुछ। जी हाँ, यहाँ पर जितने भी चीज़ आपको दिख रहे हैं ये हमारे ऋणात्मक संख्या है। इसलिए है ऋणात्मक क्योंकि इनके आगे देख सकते हैं कुछ लगा हुआ है। तो भाई साहब यहाँ पर माइनस एक, माइनस दो, माइनस थ्री, यहाँ पर मैं हिंदी इंग्लिश दोनों लपेट रहा हूँ तो यार minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six और जाते जाते अनंत तक। अनंत तक कहने का मतलब ये कि आप सिक्स के जगह और आप बढ़ा सकते हैं seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, आप जाते जाते और ले सकते हैं। तो भाई साहब ऋणात्मक संख्या में आपको ये चीज़ केवल ख्याल रखना है कि जिस भी संख्या के आगे केवल और केवल आपको इस तरह का चीज़ देखने को मिल जाएगा। मतलब यहाँ पर आप बताइए बीस, बीस के आगे कुछ भी है कि नहीं? नहीं है। अब जैसे ही बीस के आगे कुछ लग जाएगा, यानी यहाँ पर लग गया घटा का चिन्ह, तो बीस हमारा यहाँ पर क्या हो गया, ऋणात्मक संख्या, ठीक है। और भाई साहब एक बात और है, ये शून्य से छोटा होता है, मतलब बीस माइनस बीस हमारा क्या है, ये जीरो से छोटा है भाई साहब, समझें। तो ये चीज आप गौर कीजिएगा, ठीक है। तो ऋणात्मक संख्या में बस आपको एक ही चीज ख्याल रखना है कि जिस भी संख्या के आगे घटाव का चिन्ह लग जाएगा वो हमारा ऋणात्मक संख्या हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। बतलाइए ये हमारा पैंतीस, ये कौन संख्या है, ये ऋणात्मक संख्या है कि नहीं? तो भाई साहब आप सीधा सीधा कह दीजिए ये ऋणात्मक संख्या नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके आगे कुछ भी नहीं लगा हुआ है और इसके आगे जैसे ये लग जाता है घटा का चिन्ह, तो भाई साहब ये हमारा हो जाएगा ऋणात्मक संख्या। तो ऋणात्मक संख्या आपको आया कि नहीं आया? अगर ऋणात्मक संख्या आपको आ गया हो तो चलिए अब हम समझते हैं धनात्मक संख्या। ओके, यहां पर आप गौर कीजिए, अब हम यहाँ पर समझने वाले हैं धनात्मक संख्या, ठीक है। तो भाई साहब धनात्मक संख्या को इंग्लिश में पॉजिटिव नंबर्स कहते हैं, क्लियर। और यहाँ पर मैंने परिभाषा क्या लिख रखा है कि जिस संख्या के आगे धन, धन बोले तो प्लस का चिन्ह, ठीक है, तो भाई साहब धन यानी प्लस का चिन्ह लगा होता है या नहीं भी लगा होता हो, उसे हम कहते हैं धनात्मक संख्या, ठीक है। जैसे यहां पर आप गौर कीजिए, एक के आगे प्लस लगा हुआ है, इसका मतलब ये क्या है, धनात्मक संख्या है। और इसके आगे आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात सात आठ नौ नौ नौ, मतलब इससे आगे देख सकते हैं एक से लेकर अनंत तक मैंने लिख रखा है। तो ये सभी संख्या के आगे कुछ लिखा हुआ है कि नहीं, नहीं लिखा हुआ है, केवल और केवल मैंने यहाँ प्लस लिख रखा है, इसका मतलब सबके आगे प्लस है। यहाँ पर आप गौर कीजिए, धनात्मक संख्या में आपको ये चीज केवल ख्याल रखना है कि जिस संख्या के आगे प्लस का चिन्ह लगा होगा तब भी हम बोलेंगे उसको ऋणात्मक धनात्मक संख्या, अगर नहीं भी लगा होगा तो उसे हम धनात्मक संख्या ही कहेंगे। मतलब यहाँ पर आप गौर कीजिए, आपके सामने ये दिख रहा है बीस और यहाँ पर ये दिख रहा है बीस, अब इसके आगे तो कुछ नहीं लगा हुआ है, भाई साहब नहीं लगा हुआ है फिर भी ये क्या है, धनात्मक संख्या है। और इसके आगे कुछ लगा है, जी हाँ लगा हुआ है घटा का चिन्ह, तो जिसके आगे लगल है उसको हम कह देंगे क्या, ऋणात्मक संख्या। अब यहाँ पर प्लस रहे या ना रहे उससे फर्क नहीं पड़ता है, बस आपको याद रख लेना है ये कि प्लस नहीं भी लिखा रहेगा तो वहां पर जो भी संख्या होंगे वो धनात्मक होंगे। जैसे यहाँ पर आप गौर कीजिए, ये आपके सामने दिख रहा है पच्चीस, पच्चीस के आगे कुछ है कि नहीं है, कुछ भी नहीं है। अगर ऐसे रहता इस तरह से तो हम इसको क्या कहते हैं, धनात्मक संख्या। लेकिन अगर नहीं भी है, अगर नहीं भी है तो हम इसको क्या कहेंगे, धनात्मक संख्या। गाइज आपको धनात्मक संख्या आया कि नहीं आया? गाइज आपको धनात्मक संख्या आया कि नहीं आया? अगर आ गया हो तो यार चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर ना समझ में आया हो तो यार डिसलाइक करना और यहाँ से चले जाना। Bye bye, take care, best of luck. बने रहिए और जुड़े रहिए।